kartik aaryan Bollywood industry में प्यार का पंचनामा मूवी से डेब्यूट किए थे और बता दें कि kartik aaryan ने इस मूवी के लिए मात्र डेढ़ लाख रुपया चार्ज किया था। वहीं इनकी अभी आई फिल्म satyaprem ki katha में kartik aaryan का चार्ज जानकर आप शॉक्ड हो जाएंगे। आइए satyaprem ki katha movie के सारे कैरेक्टर के फीस के बारे में आपको बताता हूं कि किसने कितने रुपए चार्ज किए हैं। भूल भुलैया टू के सुपर डुपर हिट होने के बाद kartik aaryan Kiara Advani एक बार फिर एक नई मूवी satyaprem ki katha में सामने नजर आए हैं। मूवी को समीर विध्वंस द्वारा डायरेक्ट किया गया है। मूवी का पहले से ही रिस्पांस बहुत बढ़िया आ रहा है क्योंकि इस मूवी का ट्रेलर और सॉन्ग्स को लोगों द्वारा काफ़ी पसंद किया गया है। ये भी देखा गया कि इस मूवी के फर्स्ट शो में बहुत बड़े बड़े एक्टर देखने को मिले, जैसे कि टाइगर श्रॉफ, सिद्धार्थ मल्होत्रा, इनके साथ साथ और भी कई बड़े चेहरे देखने को मिले जो कि इस मूवी को सपोर्ट करने के लिए आए थे। satyaprem ki katha फिल्म में कियारा और कार्तिक के अलावा पाठक कपूर, गजराज राव, सिद्धार्थ रंधेलिया, अनुराधा पटेल, राजपाल यादव, निर्मित सावंत और शिखा तलसानिया भी नजर आएंगे हैं। अब आइए आपको बताते हैं कि इन कैरेक्टर ने इस मूवी में कितने चार्ज किए हैं। सबसे पहले बात करते हैं रितु शिवपुरी की, जिसने इस मूवी के लिए चालीस लाख चार्ज किए हैं। शिखा तलसानिया ने इस मूवी के लिए बाईस लाख चार्ज किए हैं। सुप्रिया पाठक ने इस मूवी के लिए पचहत्तर लाख चार्ज किए हैं। गजराज जी ने इस मूवी के लिए टोटल एक करोड़ रुपए चार्ज किए हैं। वहीं बात करें कियारा आडवाणी की, तो कियारा आडवाणी इस मूवी के लिए टोटल चार करोड़ चार्ज किए हैं। वहीं बात करें kartik aaryan का, तो आप इनके चार्ज सुन के दंग हो जाएंगे। इस मूवी के लिए kartik aaryan ने टोटल पच्चीस करोड़ के रुपया चार्ज किए हैं, जो कि इनके फर्स्ट मूवी से काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि इन्होंने फर्स्ट मूवी में टोटल डेढ़ लाख रुपया चार्ज किए थे। वहीं इस मूवी में kartik aaryan ने टोटल पच्चीस करोड़ रुपये चार्ज किए हैं, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट है। हो ना हो या उनके पिछली मूवी भूल भुलैया टू में अच्छे परफॉर्मेंस देने के बाद इनकी चार्ज बढ़ गई है। तो आपको यह जानकारी कैसी लगी? मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए।